हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Rahul Jain और आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आप एक मॉडर्न वे जानना चाहते हो प्रोस्पेक्ट से ऐड करने के लिए, प्रोस्पेक्ट से बात करने के लिए, सो फ्रेंड्स आपको मैं बताऊंगा आज आप किस तरीके से अपने प्रोस्पेक्ट से बात कर सकते हो। अगर आप एक मिनट में 1024 से ज्यादा लोगों को मैसेज करना चाहते हो तो मैं बताऊंगा आप whatsapp के थ्रू किस तरीके से अपनी ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट बना के आप एक मिनट के अंदर 1024 से ज्यादा लोगों को मैसेज कर सकते हो। सो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। बट उससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आपको सारी इंफॉर्मेशन वीडियोस आपसे मिस ना हो जाए। सो फ्रेंड्स चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपसे बात करूंगा कि अगर मान लीजिए आप इसमें जानना चाहते हैं कि हम किस तरीके से whatsapp में कम्युनिकेशन करते हैं, तो सबसे पहला मेथड होता है जिसको हम बोलते हैं वन टू वन कम्युनिकेशन। अब जैसे मान लीजिए आप अपने फ्रेंड को या किसी रिलेटिव को या किसी कुलीग को आप मैसेज भेजते हैं तो वो वन ऑन वन मैसेज भेजते हैं, एक पर्सन दूसरे पर्सन को मैसेज भेजता है, तो इसका मतलब आपका मैसेज डायरेक्टली आपके फ्रेंड के पास जाएगा और आपका फ्रेंड अगर रिप्लाई करेगा तो वो डायरेक्टली आपके पास आएगा। इसको हम बोलते हैं one to one communication message, ठीक है। सो whatsapp हमारा बेसिकली मैसेंजर है, तो हमारा वन टू वन मैसेंजर, हमारा वन टू वन कम्युनिकेशन यहाँ से इस तरीके से किया जाता है। दूसरा तरीका होता है जिसको हम बोलते हैं मैनी टू मैनी कम्युनिकेशन। जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम whatsapp के ऊपर एक whatsapp ग्रुप बना सकते हैं, जिससे कि अगर मान लीजिए मैंने बहुत सारे लोगों को, लगभग 100 लोगों को अगर मैंने whatsapp ग्रुप में ऐड किया तो एक मैसेज सेंड करने पर वो मैसेज सभी लोगों को चला जाता है, राइट। इसी तरीके से अगर कोई दूसरा पर्सन है वो अगर मैसेज सेंड करता है उस ग्रुप के अंदर तो वो मैसेज भी सभी लोगों को चला जाता है और वहां पर कोई भी पर्सन एक दूसरे से बात कर सकता है, एक दूसरे से कम्युनिकेट कर सकता है। इसको हम बोलते हैं मैनी टू मैनी कम्युनिकेशन। मतलब कि जैसे हम whatsapp पे ग्रुप बनाते हैं तो मैनी टू मैनी कम्युनिकेशन पहले चला करता था, बट आज की डेट में एक नया कंसेप्ट आ चुका है जिसको हम बोलते हैं वन टू मैनी कम्युनिकेशन। अब ये वन टू मैनी कम्युनिकेशन क्या होता है, हो सकता है बहुत सारे लोगों को इसके बारे में पता हो, ब्रॉडकास्ट के बारे में, तो आप ऐसा भी हो सकता है, बट बहुत सारे लोगों को ये ना भी पता हो। बट मेरा यहाँ पर बताने का पर्पस क्या है कि अगर मान लीजिए आप सेल्स में हैं, अगर आप ऐसे इंडस्ट्री में हैं जहां पर आपको एक से ज्यादा लोगों को मैसेज करना है, वो भी इंडिविजुअल, मतलब कि जैसे मान लीजिए आप अपने पांच लोगों को मैसेज करना चाहते हैं तो पांच लोगों को आपको एक एक करके मैसेज करना है। बट अगर आपने ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट बनाई है तो आप सिर्फ एक मैसेज करेंगे और उन लोगों को, पांचों लोगों को अलग अलग मैसेज चला जाएगा। इसी तरीके से अब मान के चलिए आपने अपने पास अपने 256 लोगों की लिस्ट बना रखी है, मतलब कि 256 लोगों की अगर ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना रखी है तो सिर्फ और सिर्फ आपको क्या करना है, आपको उस ब्रॉडकास्ट लिस्ट के अंदर, उस ब्रॉडकास्ट ग्रुप के अंदर आपको एक मैसेज सेंड करना है, जिससे कि दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ मैसेज चला जाए। तो अगर मान लीजिए हम इस तरीके से चार ग्रुप बनाते हैं, चार ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाते हैं, तो जो लगभग 1024 लोगों की हो जाती है, तो वो चीज आप एक मिनट के अंदर लगभग 1024 से ज्यादा लोगों को मैसेज कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, अभी हम सीखेंगे कि आप ब्रॉडकास्ट लिस्ट कैसे बना सकते हो, बट इससे पहले मैं आपको एक चीज और बता देता हूं कि ब्रॉडकास्ट मैसेज जो होता है वो किस पर्सन को डिलीवर होता है, किसको नहीं होता। सो फ्रेंड्स, यहां पर थोड़ा समझने वाली बात है। अगर मान लेते हैं कि मेरा नंबर आप लोगों ने सेव किया हुआ है, अगर मेरा नंबर आप लोगों ने सेव किया हुआ है और उस नंबर से अगर मैं आपको ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना के मैसेज करता हूं तो मेरा मैसेज आपको डिलीवर हो जाएगा। मतलब कि अगर आपने मेरा नंबर सेव किया अपने फोन में, अगर आपने मेरा नंबर सेव किया अपने फोन में और मैंने उसका ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट में नाम डाल दिया आप लोगों का, तो अब मैं अगर मैसेज भेजूंगा तो इसका मतलब है मेरा मैसेज आप तक चला जाएगा। इसी तरीके से अगर आपके फ्रेंड ने आपका नंबर सेव किया है तो अगर आपने उसको ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट में ऐड किया तो ही आपका मैसेज उस तक डिलीवर होगा। जिस पर्सन ने आपका नंबर सेव नहीं किया उसको आपका ब्रॉडकास्ट मैसेज डिलीवर नहीं होगा। सो इसी, इसीलिए यहां पर हम बोल रहे हैं वन टू मैनी कम्युनिकेशन। अगर आपके पास 100 लोगों की लिस्ट है, मतलब आपके फोन में 100 लोग या 200 लोग या 500 लोग या 1000 से ज्यादा लोगों की लिस्ट है, तो अगर आप उन लोगों को इंडिविजुअल बेसिस पे मैसेज करना चाहते हो, अलग-अलग तरीके से मैसेज करना चाहते हो, so that is the best way कि आप अपना ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट बना सकते हो। इसमें थोड़ा सा एफर्ट लगता है, एक बार आपको मेहनत करनी पड़ सकती है कि किसको इसमें ऐड करना है, किसको इसमें ऐड नहीं करना। अगर आप मान लीजिए मेरे साथ कनेक्टेड हो, कहीं ना कहीं इंश्योरेंस इंडस्ट्री में लोगों को प्रोस्पेक्ट करना चाहते हो, लोगों से बात करना चाहते हो कि यार मेरे फोन में 500 लोग हैं तो 500 लोगों को मैं एक एक करके कैसे मैसेज भेजूं, तो मैं आपको बता देता हूं कि आप एक बार थोड़ी सी एफर्ट्स कीजिए, थोड़ी सी मेहनत कीजिए और अपने ब्रॉडकास्ट लिस्ट को प्रिपेयर कीजिए कि भाई अगर मैं किसी को मैसेज भेजूं तो मैं किसको मैसेज भेजूं जिससे कि हमारे को बेनिफिट मिले। मान लीजिए आपको लगता है कि यार मैं अपने कुछ प्रोस्पेक्ट्स को एक ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड कर लेता हूं, लगभग 200 लोगों को मैं प्रोस्पेक्ट लिस्ट में ऐड कर लेता हूं। अब आपको कोई कम्युनिकेशन करना है, आपको कोई भी मैसेज भेजना है, कोई प्रमोशन से रिलेटेड चीजें भेजनी है, कोई मार्केटिंग से रिलेटेड चीजें भेजनी है, तो आप जस्ट एक मैसेज भेजेंगे उस ब्रॉडकास्ट के अंदर और आपका पूरा का पूरा मैसेज, मतलब कि उन 200 लोगों को मैसेज एक बारी में चला जाएगा। सो फ्रेंड्स, अब हम सीखते हैं कि किस तरीके से हम ब्रॉडकास्ट लिस्ट क्रिएट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर क्या है, आपका मान लीजिए फॉलो द स्टेप करना है, मतलब कि आपको किस तरीके से स्टेप्स को फॉलो करना है, तो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि आप किस तरीके से क्या स्टेप्स को फॉलो करें जिससे कि आप अपना ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट क्रिएट कर पाए। सो फ्रेंड्स, आपको अभी मेरा मोबाइल का स्क्रीन दिख रहा होगा। सो इसी तरीके से आपको यहाँ पर फॉलो करना है चीजों को। अब मान लीजिए आपने अपना whatsapp ओपन किया। अब whatsapp ओपन करने के बाद आपको क्या करना होता है, आप जैसे ही राइट हैंड साइड पर जाएँगे सो राइट हैंड साइड पर जाने के बाद आपको एक न्यू ब्रॉडकास्ट का ऑप्शन दिख रहा है सेकंड ऑप्शन जहाँ पर आप न्यू ब्रॉडकास्ट पर क्लिक करेंगे। सो आप देखिए, आपके पास कितने लोगों का नंबर है। अब मेरे पास यहाँ पर मैं 256 लोगों को यहाँ पर ऐड कर सकता हूँ राइट सो अब मान लीजिए मैं कुछ लोगों को यहाँ पर ऐड करता हूँ, ठीक है? वन वन टू थ्री ठीक है? इसी तरीके से आप यहाँ पर अपने पास ब्रॉडकास्ट लिस्ट में बहुत सारे लोगों को ऐड कर सकते हो और जैसे ही आप इस ब्रॉडकास्ट लिस्ट को नीचे ग्रीन टिक करते हो तो यहाँ पर आपके ब्रॉडकास्ट लिस्ट में आठ लोग ऐड हो जाते हैं। सो, आठ रिसिपिएंट्स मतलब कि आठ लोगों को आप एक बारी में मैसेज कर पाओगे बट उन लोगों को कैसा लगेगा? उन लोगों को मैसेज ऐसा जाएगा कि आपने एक मैसेज भेजा और उन लोगों को इंडिविजुअल बेसिस पे मैसेज चला जाएगा एक एक करके उन लोगों को मैसेज चला जाएगा। जैसे कि मैं आपको करके दिखा देता हूँ, अब मान लीजिए मैंने इन आठ लोगों को मैसेज भेजना है तो अगर मैं इनको हाई लिखता हूँ तो यहाँ पर हाई लिखने के बाद अब इन आठ लोगों को इंडिविजुअल बेसिस पे मैसेज चला जाएगा राइट सो अब अगर मेरे को इसका नाम चेंज करना है तो इसकी मैं इमेज भी चेंज कर सकता हूँ। आप प्रोफ़ाइल में जाएँगे, प्रोफ़ाइल में जाने के बाद आप इस ब्रॉडकास्ट लिस्ट की आप इमेज भी चेंज कर सकते हैं, साथ के साथ आप इसका नाम भी चेंज कर सकते हैं इस पेंसिल के sign को क्लिक करके, ठीक है? सो इसी तरीके से आपकी ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनती है। सो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को कम्युनिकेट करना चाहते हो, बात करना चाहते हो, सो यहाँ पर आपको क्या करना है, आपको ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनानी है। ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाने का फ़ायदा ये होता है कि आप एक बारी में लगभग दो सौ छप्पन लोगों को मैसेज कर सकते हो, दो सौ छप्पन लोगों को आप मैसेज कर सकते हो। बट अगर आपने इसी तरीके से चार ब्रॉडकास्ट लिस्ट बना ली तो लगभग 1024 लोगों को आपने अपने ब्रॉडकास्ट लिस्ट में ऐड कर दिया और विद इन अ मिनट, एक मिनट के अंदर अंदर आपने उन चारों ब्रॉडकास्ट के अंदर अपना कम्युनिकेशन मैसेज भेज दिया। तो इसका मतलब है आप एक मिनट के अंदर 1024 से ज्यादा लोगों को कनेक्ट कर सकते हो, ब्रॉडकास्ट कर सकते हो और वन ऑन वन कम्युनिकेशन कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, ये चीज मैंने आपको कंफर्म करी, ये मैंने आपको बताया। तो इस तरीके से आप अपने स्टेप्स को फॉलो कीजिए, ब्रॉडकास्ट लिस्ट को बनाइए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो जल्दी से लाइक करें, जिससे कि मेरा मोटिवेशन बना रहे और मैं आपको इस तरीके की चीजें समझाता रहूँ। फाइनली अगर आपको हमारे साथ Insurance Advisory business का काम करना है, अगर आप चाहते हो कि मेरे साथ मिलकर आप Insurance Advisory business का बिजनेस बिल्ड करना चाहते हैं, तो आप इस नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। साथ के साथ मैं आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक प्रोवाइड करूंगा, उस लिंक को क्लिक करके आप डायरेक्टली मेरे से कम्युनिकेट कर सकते हैं, मेरे से बात कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, इसको जल्दी से लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने लोगों के साथ, जिससे कि उन लोगों को भी पता चल जाए कि किस तरीके से हम ब्रॉडकास्टिंग लिस्ट बना के उन लोगों को एक मिनट में 1024 लोगों को मैसेज कर सकते हैं। सो अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till the time, thank you so much.